मैं अपने कॉंग्रेस के साथियों को सुन रही थी इस विशे को उठाते हो तो मेरे मन में एक स्वभाविक जिग्यासा जागी कि 2008 में आप राजिसभा की अंदर इस बिल को लेकर आये थी और 2010 में आपने इसको पारित कराया था आज आप कॉंग्रेस पार्टी के तरफ से ये विशे OBC कोटा का जो उठाया जा रहा है मेरे मन में जिग्यासा है कि उस समय जब राजिसभा में लाके बिल पास कराया था तब क्या पिछडे समाज की महिलाओं को बोटा दिया जाए, ये विशे आपके संघ्यान में आपकी पार्टी की प्रायोरिटी था या नहीं था और अगर उस वक आकि प्रायोरिटी नहीं था, तो आज जब मोदी जी की सरकार ये बिल लाई है और ये बिल पास होगा क्योंकि संख्या बल इस किसम का है तो क्या ये नया नया ख्याल अभी और बात देखिए अतेख जी कि हमारे कई साथियों ने बार-बार कहा कि चुनाओ है दो हजार चौबिस का कि दो हजार चौबिस का चुनाओ है सरुख दलिये बैटक में मैं सुन रही थी कई सारे हमारे साथ थी महिला अरक्षर विदेयक लाने की बांग कर रहे थे तो आप मैं देखती हूँ एक अजीब स्थिती है कि अगर सरकार इस बिल को पेश नहीं करती तो आप कहते हैं कि आप अब यह तो मैला भी रो दिया आप तु मैला की चिंता नहीं करते आप मैला की फरतिवादा पूरा नहीं करते और जब सरकार बिल ले आई ये तो आप कहते हैं कि अभी दो हजार चौबिस के आप चुनाओ को देखकर लाएं है चुनाओ में इसका फाइदा नहीं मिलेगा अधिक जी हर फैसला संसब में बैठकर किसी चुनाओ को देखकर नहीं किया जा सकता। आज हमने एक अच्छी शुरुआत की है, हमने एक अच्छी पहल की है और इसे अगर हमें अंजाम तक पहुचाना है तो इसकी एक पूरी प्रक्रिया है, उस प्रक्रिया का पालन हमें करना पड़ेगा। सवाल है कि आने वाले चुनाव में यह लागू हो पाएगा कि नहीं लागू हो पाएगा। और जो विधान सभा के भी चुनाव होने जा रहे हैं, जो पांच राज्यों में होने जा रहे हैं, उसमें यह लागू हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा। विदाएक दिल, स्वाल यह ही है कि जनकरना कब होगी और यह सवाल इसके साथ यह भी है कि यह सरकार जातीगर जनकरना कराएगी या नहीं कराएगी मंत्री जी ने कहा था कि हमें सिध्धी की बात करी थी सब तो साधना से ही सिध्धी की प्राप्ती होती है और असली साधना तभी होगी जब हम महलाओं को उनका पूर्ण आरक्षन देंगे जब हम OBC महलाओं को इसमें इंक्लूड करेंगे जब हम SCST महलाओं को इसमें अंक्लूड करेंगे और जब हम अलसंख्यक महलाओं को भी इसमें इंक्लूड करेंगे सम्मिलित करेंगे क्योंकि पधार मंत्री जी खुद तीन तलाग की बात के आकड़े हम हमारे सामने नहीं है 2001 में हमारी census हुई उसके बाद एक लंबे समय तक हमने census की exercise नहीं करवा पाई है बीच में कोविट की भी बात हाएं रही तो हमारे पास जो जनगणना के आकड़े हैं वो बेहत पुराने हैं और उसके आधार पे हम delimitation नहीं कर सकते हम additional seeds generate नहीं कर सकते इसलिए हमें इस सम्वेदानी प्रक्रिया का पालन करना पड़ेगा और हमें नए census exercise के साथ delimitation करने हुए additional seeds create करनी होंगी जिसमें हमारी और जो महिलाएं हैं उनको इसमें आने का मौका मिले और जो आज हम परिशान है कि महज लोकसमा में 14 परजियत की हमारी महिलाओं की भागेदारी है वो बड़े हमारे राज्यों के नेक्स स्पीकर नव थाज्यों के इस विशेश सत्र में जहां एक और आज हम अपनी 96 वर्ष पुरानी संसत्भवन को जिसे अब सम्विधान सदन कहा जाएगा उसे पीछे छोड़कर नए संसत्भवन में प्रवेश कर चुके हैं वहीं दूसरी और इस नए संसत्भवन में अपनी पहले ही दिन हमने विधाई कारे की शुरुवात करते हुए नारी शक्ती को सही माइनों में नमन करने का काम किया है एक सो अठाईसवा सम्विधान संचोधन विधेयक जो महिला आरक्षन विधेयक सरकार लेकर आई है इसकी मैं तहे दिल से सराहना करती हूँ मानिये प्रधान मंत्री जी को इसके लिए अभार व्यक्त करती हूँ और ये सही माइनों में हम सब के लिए अभी सम्विधान में तबापती महदे भारत दुनिया का सबसे जादा अबादी वाला देश है और 142 करोड की आबादी में 70 करोड की आबादी महिलाओं की है लेकिन बहुत चिंता जनक और दुर्भागेपूर है कि आज भी हमारे लोकतबा में जो महिलाओं की भागेदारी है वो महस 14 प्रतिशत है और राजसबा में केवल 11 प्रतिशत है इंटर पार्लिमेंटरी यूनियन की एक रिसर्च हुई जिसमें निचले सदन में महिलाओं की भागेदारी का आकड़ा देखा गया जिसमें भारत की रांकिंग 149 है यानि 149 है और ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट 2022 में भी 146 देशों में जो भारत की रांकिंग है वो 135 भी है यह कोई बहुत एंकरेजिंग आकड़ा नहीं है हमारे लिए और सरकार के तमाम आर्थिक सर्वेक्षन भी बताते हैं कि हमारे राज्य की विधानसबाओं से लेकर अमारे देश की लोकसबा में देश की संसद में महिलाओं की भागेदारी बहुत कम है और इसलिए महिला आरक्षन विधेयक समय की जरूरत है और आज ये बड़े दुख की बात है कि छोटे छोटे देश यूएई क्यूबा रुआंडा मेकसिको, निकारगुआ, न्यूजिलेंड ये वो देश हैं जिनोंने 50% तक महिलाओं की भागेदारी अपने डेमोकरसी में सुनिश्चित कर लिये और भारत जो कहता है कि दुनिया की सबसे बड़ा लोकतंत्र है हम अपने यहां 50% की अभी तक भागेदारी सुनिश्चित नहीं कर पाए हैं तो उस तिशा में ये महत्वपूर कदम है और बाबा साहिव अंबेटकर ने कहा था कि पॉलिटिकल पावर इस दे की टू सोशल प्रोग्रेस हमने देखा है कि हमने अर्बन लोकल बॉडी में पंचाईती राच संस्थाओं में जब अपने देश की महिला आगे बढ़के कैसे देश का नेत्रित्व करें इसकी बात हम करते हैं तो इसलिए जरूरी है कि जो टॉप्मस्ट डिसिजन मेकिंग है हमारे देश की अंदर हमारे लेजिसलेटिव प्रोसेस में और हमारे इन इंसिटूशन में हमारी महिलाओं को लाना बेहत जरूरी है और आई थी और उसके बाद तमाम लोगों ने परियास किये तमाम पार्टीज सर्कारों ने 97-98-99-2003 में वाजभाई जी की NDIA की सरकार ने परियास किया सफलता तक अंजाम तक पहुचाने का काम इस बार करके दिखाएंगे मैंने विपक्ष के सातियों की चप्चाओं को सुना उसमें कई विशे सामने आए जिसमें एक मैत्वपूर विशे था इस बिल के तहट जो हमारे पिछडे समाज से आने वाली महिलाएं हैं उनके लिए अलग से प्रावधान करने का अधिक जी ये विशे गंभीर है और ये जो चिमता है वो नाजायस भी नहीं है इसमान को गलग भी नहीं ठहराय जा सकता क्योंकि महिलाओं को अगर हम देखे तो महिलाएं एक जैसा ग्रूप नहीं है महिलाएं एक हेट्रोजेनिस ग्रूप हैं क्योंकि महिलाएं अलग-अलग पारिवारिक प्रिष्ट भूमी से आती हैं अलग-अलग इंकम लेवल से आती हैं अलग-अलग जाती धर्म संप्रदाय से आती हैं और उनकी जो लिटरिसी लेवल्स होते हैं जो उनकी शिक्षा का स्तर होता है वो भी अलग-अलग होता है और हमारी जो समाजिक संरचना है उसमें जो हमारे पिछड़े वंचित समाज से आनी वाली महिलाएं हैं निश्चित रूप से वह और हाशिये पर हैं और उनके लिए चुनौतिया अलग किस्म की हैं उनके लिए चुनौतिया आधिक भ प्रदान मंत्री जी जरूर कुछ ना कुछ विचार कर रहे होंगे और इसको सुनिशित करने के लिए भी कोई काम जरूर करेंगे जब मैं अपने कॉंग्रेस के साथियों को सुन रही थी इस विश्यों को उठाते हो तो मेरे मन में एक स्वभाविक जिग्यासा जागी कि 2008 में आप राजिसभा की अंदर इस बिल को लेकर आये थे और 2010 में आपने इसको पारित कराया था आज आप कॉंग्रेस पार्टी के तरफ से ये विश्यों बीसी कोटा का जो उठाया जा रहा है मेरे मन में जिग्यासा है कि उस समय जब राजिसभा में इलाके बिल पास कराया था तब क्या पिछड़े समाज की महिलाओं को तोटा दिया जाए ये विश्यों आपके संग्यान में आपकी पार्टी की प्रायोरिटी था या नहीं था और अगर उस वक्त आपकी पार्टी की प्रायोरिटी नहीं था तो आज जो मोदी जी की सरकार ये बिल लाई है और ये ब अपने आवरन बार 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 बदल नहीं सकते हैं अद्धिक्ष मौदे ये मैं जरूर कहना चाहती हूँ मैंने एक और बात देखी है अद्धिक जी कि हमारे कई साथियों ने बार बार कहा कि चुनाओ है 2024 का 2024 का चुनाओ है सरुदलिय बैटक में मैं सुन रही थी कई सारे हमारे साथि माहिला अरक्षर विदेहक लाने की बांग कर रहे थे तो अब मैं देखती हूँ एक अजीब स्थिती है कि अगर सरकार इस बिल को पेश नहीं करती तो आप कहते हैं कि आप तो मैला विरोदी आप तो मैला की चिंता नहीं करते आप मैला के प्रतिवादा पूरा नहीं करते और जब सरकार बिल ले आईए तो आप कहते हैं कि अभी 2024 के आप चुनाओ को देखकर लाए है चुनाओ में इसका फाइदा नहीं मिलेगा अधिक जी हर फैसला संसद में बेटकर किसी चुनाओ को देखकर नहीं किया जा सकता आज हमने एक अच्छी शुरुवात किये हमने एक अच्छी पहल की है और इसे अगर हमें अंजाम तक पहुचाना है तो इसकी एक पूरी प्रक्रिया है उस प्रक्रिया का पालन हमें करना पड़ेगा हम जानते हैं कि 2011 के आकड़े हम हमारे सामने नहीं है 2001 में हमारी सेंसेस हुई उसके बाद एक लंबे समय तक हमने सेंसेस की एकसराइस नहीं करवा पाई है बीच में COVID की भी बाधाएं रही तो हमारे पास जो जंगर्णा के आकड़े हैं वो बेहत पुराने हैं और उसके आधार पे हम delimitation नहीं कर सकते हम additional seats generate नहीं कर सकते हमें इस सम्वेधानिक प्रक्रिया का पालन करना पड़ेगा और हमें नए census exercise के साथ delimitation करते हुए additional seats create करनी हो होंगी जिसमें हमारी और जो महिलाएं हैं उनको इसमें आने का मौका मिले और जो आज हम परिशान है कि महज लोकसमा में 14 परिश्यत की हमारी महिलाओं की भागेदारी है वो बड़े हमारे राज्जियों के सदन में भी बड़े तो ये चिंता जो आपकी है ये जो बार-ब हो सकती है सरकार उनका ध्यान भी रखेगी और इसको हम खुले दिल से स्वीकार करते हुए बिना किसी किन्तु परंतु के इसको आगे बढ़ाएं इसको आगे लेकर जाएं और बाकी सारे जो सेंसस को लेकर या डिलिमिटेशन को लेकर आपकी चिंताएं हैं उसके आप त्य आप दीजिये सरकार इसकी चिंता कर लेगी आपने मुझे समय दिया मैं बहुत बहुत आभारी हूँ और इस बिल को लाने के लिप उना मैं अपने देश के प्रधान मंतरी हमारे सरकार के मुखिया माने निये श्री नरवंद्र मोदी जी को विदे से आभार वेक्त करता हू जानियवाद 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 गेस बीदे लिए तो भी नारी शक्ती वंदन विदेहत समाजवादी पार्टी की हमेशा से वा यह मांग रही है की पिष्रा वर्ग महला इसम्संख्यक महला को भी इसमें सम्मलित किया जाए इसमें उनको आरक्षिन दिया जाए सर लोकसभा और विधान सभा में तो यह बिल लागू होगा लेकिन हम यह पूछना चाहते हैं कि यह राज्य सभा और विधान परिशद में भी लागू होगा कि नहीं लागू होगा 13 साल से बिल अटका हुआ था सर और लगबग एक दशक पूरे होने जा रहा है भाजपा की सरकार को और इस एक दशक में जब लगबग पूरा होने जा रहा है तब इस सरकार को महलाओं की याद आई है तो आखिर क्यों जब यह दस वर्ष पूरे होने जा रहे हैं सरकार को तो महिलाओं की याद आही है अब सर्व मेरा यह सवाल है कि आने वाले चुनाव में यह लागू हो पाएगा कि नहीं लागू हो पाएगा और जो विधान सभा के भी चुनाव होने जा रहे हैं जो पांच राज्यों में होने जा रहे हैं उसमें यह लागू हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा यह महिला विदयक बिल सवाल यह भी है कि जंगर्ना कब होगी और यह सवाल इसके साथ यह भी है कि यह सरकार जातीगर जंगर्ना कराएगी या नहीं कराएगी इसी के साथ सवाल यह भी है कि परिसीमन कब होगा और परिसीमन के अधार पे ही आरक्षिन महलाओ को मिला जाएगा सब पधार मंती जी ने कहा था कि हमें सिद्धी की बात करी थी सब तो साधना से ही सिद्धी की प्राप्ति होती है और असली साधना तभी होगी जब हम महलाओं को उनका पूर्ण आरक्षन देंगे, जब हम OBC महलाओं को इसमें इंक्लूड करेंगे, जब हम SCST महलाओं को इसमें इंक्लूड करेंगे, और जब हम अलसंख्यक महलाओं को भी इसमें इंक्लूड करेंगे, सम्मिलित करेंगे, क् कि पढ़ार मंत्री जी खुद तीन तलाग की बात करते हैं, तो मुझे पूरा भरोसा है कि इसमें अलसंफिक्त महलाओं का भी मान और पक्ष रखा जाएगा. Sir, जहां हम बात कर रहे हैं आज महला विदेग बिल की, तो without revolution, evolution is not possible. And for revolution to take place in our country, it is very important that the OPC women get their reservation, that the SCST women get their reservation and that the minorities women also get these reservations, sir. Sir, मुझे पूरा भरोसा है सरकार पर कि समाजवादी पार्टी की जो यह मांग है, वो इस पे श्रवन भी करेंगी, मनन भी करेंगी और इसका निदी ध्यासन भी करेंगी. Sir, मुझे पूरी उमीद है कि हमारी पिश्रावर्ट महलाओं, जो बहुत पिछड़ी हैं, जिनकी आप समझ नहीं सकते कितनी वो पिछ़े पन से गुजर रही हैं, जैसे हनिशिकान दूबजी ने कहा था, वो महलाओं का दर समझते हैं, तो उनको पिछड़ी महलाओं का भी भी ना लें, Sir, इनी शब्दों के साथ, Sir, स्वाइबादी पार्टी की मांग को में धराते वे, कि पछड़ावर्ट की महलाओं, अलसंक्यक महलाओं और S.C.S.T. महलाओं को भी आरक्षिन मिलना जहीं, मैं अपने वाद को समाप्त करते हैं, जन्यवाद, मैं जन्यवाद, म